मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप भी मज़े में होंगे और मेरी बताई रेसिपी ज़रूर आप ट्राई भी कर रहे होंगे। और दोस्तों, मैं सबसे पहले आप सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहूँगी। मेरी तरफ से मेरे सभी सब्सक्राइबर्स और व्यूअर को रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बड़ी क्विक, झटपट और आसान सी रेसिपी लेके आई हूँ। मैं लेके आई हूँ खजूर का मीठा, जिसे हम खजूर में स्टफिंग करके बनाएंगे। दोस्तों, आप इसमें अपनी पसंद से खोए की, मावे की, चॉकलेट की या नारियल की कोई भी स्टफिंग कर सकते हैं। रेसिपी बल्कि एनर्जी से भरपूर है। अगर आप रोज दो डेट्स इस तरीके से दूध के साथ खा लें तो दिन भर आप तरोताज़ा और एनर्जी एनर्जेटिक महसूस करेंगे। तो चलिए बना लेते हैं।
तो चलिए दोस्तों, बना लेते हैं खजूर का मीठा। इसके लिए लेंगे हम खजूर यानी डेट्स। आप इनके बीज निकाल लें, इस तरह से इनके चीरा लगाएं और इसमें से बीज निकाल लें। और साथ में दोस्तों हमें नट्स चाहिए होंगे, आप मिक्स नट लें अपनी पसंद के और उन्हें हम बारीक काटेंगे। साथ में हमें चाहिएगा मिल्क पाउडर, दूध, थोड़ा सा देसी घी और कुछ हमें मगज चाहिए होंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये जो नट्स हैं हम इन्हें पीस लेंगे। आप इन्हें दरदरा कूट लें। बादाम, काजू और पिस्ते को कूट लिया है, मगज को रहने दिया है क्योंकि ये इस तरह से अच्छे लगेंगे। अब हम सबसे पहले पैन लेंगे, उसमें डालेंगे देसी घी और इन बारीक ड्राई फ्रूट को भून लेंगे। आप नॉन स्टिक पैन लें, उसमें डालें एक से दो टीस्पून देसी घी और बारीक कुटा हुआ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दें। इन्हें हम चार से पाँच मिनट तक बिल्कुल कम आंच पर भूनेंगे ताकि इनसे अच्छी सी खुशबू आने लगे और बहुत ही कुरकुरा और अच्छा क्रिस्पी टेस्ट आए। तो इन्हें आप पाँच मिनट तक कम आंच पर भून लीजिए। बादाम और काजू बहुत अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे मेलन सीड्स यानी कि मगज। आप चार मगज ऐड कर सकती हैं या मेलन सीड्स या जो भी सीड्स आपको मिले वो ऐड कर दें, इससे बड़ा अच्छा क्रंची टेस्ट आता है। तो चलिए दोस्तों, अब इसमें हम दूध ऐड करेंगे। आप इसमें तीन टेबल स्पून के करीब दूध ऐड करें और अच्छे से चला लें। आप मिल्क पाउडर भी ऐड करेंगे, लेकिन दूध पहले ऐड करें और बाद में मिल्क पाउडर, नहीं तो मिल्क पाउडर जल जाएगा। हम कोई भी मिठाई बनाते हैं तो उसमें पिसी इलायची बहुत अच्छी रहती है, तो इसमें आप पिसी इलायची ऐड करें आधा टीस्पून के करीब। आप चाहें तो केसर और रंग भी ऐड कर सकते हैं, केवड़ा भी ऐड कर सकते हैं। मैं इलायची का फ्लेवर दे रही हूँ। तो दोस्तों अब हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। हमने तीन टेबल स्पून दूध ऐड किया है, तो चार टेबल स्पून से तीन टेबल स्पून के करीब इसमें मिल्क पाउडर ऐड होगा। आप दो दो चम्मच करके इसे ऐड करें और चलाएं, बिल्कुल आंच को कम रखें। जब ये डिज़ायर्ड थिकनेस आ जाए, जो आपको लगे ये सूख गया है, अच्छे से गाढ़ा हो गया है, तो आप और ना डालें। इसमें तीन से चार टेबल स्पून हम मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। इसे अच्छे से चलाएं और भून लें। सिर्फ दो मिनट लगेंगे और हमारा स्टफिंग के लिए मिक्सचर रेडी हो जाएगा। तो मैं इसे भून रही हूँ और इसे ड्राई कर रही हूँ। अब बिल्कुल आंच को कम रखें और इसे भूनती रहें। आप इसे पाँच से दो मिनट तक भूनेंगी तो ये सूख जाएगा और हमारा बढ़िया सा मिक्सचर बन के तैयार हो जाएगा। बस आप इतना ध्यान रखें कि आंच को कम रखें।
तो देखिए, हमें मिक्सर इसी तरीके से थिक चाहिए था। मैं इसे पिछले पाँच मिनट से कम आँच पर भून रही थी, ये सूख गया है। गैस को बंद कर रही हूँ और मैं इसे अब प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लूँगी। अब मिक्सर को प्लेट में निकाल कर फैला लें। अगर जल्दी है तो थोड़ी देर फ्रीज़र में रख के ठंडा कर लें, नहीं तो ये पाँच से सात मिनट में अच्छे से ठंडा हो जाएगा, फिर हम इसे स्टफ़ करेंगे। तो देखिए, मिक्सर भी ठंडा हो चुका है। हमने डेट्स में भी चीरा लगाकर इसमें से सीड निकाला हुआ है। अब हम थोड़ा थोड़ा मिक्सर इस तरह से डेट्स में भर देंगे और बहुत अच्छे से देखिए इसे फिक्स कर देंगे। ये अपने आप ही स्टिक हो जाएगा तो हमारी स्टफ़ डेट तैयार हो जाएगी। आप इसी तरीके से सभी डेट्स को यानी खजूर को स्टफ़ कर लीजिए ड्राई फ्रूट के मिक्सचर से। आप इसमें नट्स अपनी पसंद से ऐड कर सकती हैं, फ्लेवर्स भी अपनी पसंद से ऐड कर सकती हैं। आप इसमें केसर भी ऐड कर सकती हैं। देखिए कितने अच्छे से स्टिक हो गया है और जुड़ गया है और ये आप इसे रखेंगी तो ये खुलेगा नहीं। तो मैं इसी तरीके से सभी डेट्स में नट्स और मिल्क पाउडर का मिक्सचर स्टफ़ कर देती हूँ। आप चाहें तो दोस्तों स्टफिंग की जगह आप इसमें रोस्टेड ड्राई फ्रूट रख सकते हैं, जैसे रोस्टेड आलमंड या रोस्टेड कैश्यू या कुछ छोटे से चॉकलेट के टुकड़े। सभी डेट्स में स्टफिंग कर दी है ड्राई फ्रूट्स की। दोस्तों न सिर्फ ये खाने में जायकेदार है बल्कि एनर्जी से भरपूर है। अगर आप दूध के साथ इस तरह से दो खजूर खा लेंगे तो आपको दिन भर एनर्जी, बहुत ही एनर्जी महसूस होगी। सबसे बेहतर बात यह है कि इसमें हमने चीनी का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया, इसमें जो भी मिठास है वो नेचुरल है। तो दोस्तों इस उम्मीद के साथ ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी, आप इसे ज़रूर बनाएंगी। मैं चलती हूँ, आप अपना ख्याल रखें, सेहतमंद रहें और मेरा चैनल Cook with Monika ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।